तब आपको दिखाते हैं किस तरीके से दिल्ली में बरसी है आपदा की मार मौसम का रेड रिलोड वारिश काट है ये तो अभी ट्रेलर है तबाही की पिक्चर अभी बाकी है ये बारिश लाई की बरबादी वाली सुनामी दिल्ली अन्सियार में जल तांडव का सितम आस्मानी आफ़त पर आया रेड एलोड बादल भम का खत्रा अगले 72 घंटे भारिश बारिश ने कह ढ़ाया तो राजधानी घुटने घुटने पानी में समा गई कुद्रत के आगे ये इंसानी सरेंडर है एक दू नहीं बलकि कई इलाके इस वक्त गरचते बादल और बरसते पानी की कहर से कबजे में ये तबाही का ट्रेलर है अगले 72 घंटे देश की राजधानी पर बहुत भारी है मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है यानि आसमान से बरस रही आफ़त हाहा कार मचाने को तयार है बाढ़ बारिश वाला आफ़त काल दिल्ली पर कितना भारी है आप तबाही के मनजर से समझे बारिश ने तोड़ा 41 साल का रिकॉर्ड दिल्ली में आसमानी आफ़त जारी मुस्लाधार धसी सडक फसी जिन्दगी रोहनी की रेड लाइट पर 20 फिट लंबी और 20 फिट चोड़ी सडक धसी बेरिकेटिंग कर सडक को किया गया बंद सडकों पर तैरते दिखे वहन दिल्ली का प्रगती मैदान क्षेतर भारी बारिश का बना दरिया सडकों और चोराहों पर तैरते दिखे वहन गाडियों की आई आफ़त दिल्ली के निजामुदीन में बारिश और जल जमाव सड़कों पर भरे पानी में फसी कई गाड़िया पानी भरा स्कूल बंद बारिश से नोईडा गाजियाबाद दिल्ली गुरुग्राम के स्कूल बंद कर दिये गए घर बना स्विमिंग पूल गाजियाबाद में भारी बारिश के चलते इलाकों में भारी जल जमाव आठ से दस फूर जादा भरा पानी लोगों के घर डूबे हर्याणा के हतनी कुंट बैरास से लगभग एक लाग क्यूसेक पानी छोड़ा गया है जिसके बाद जो यमुना का जलस्तर है वो लगातार बढ़ता जा रहा है यानि आने वाले दिनों में यमुना का जलस्तर और बढ़ेगा और यमुना खत्रे के निशान से आने वाले कुछ दिनों में ऊपर होगी ऐसे में दिल्ली के निचले हिलाकों में बाळ का खत्रा वो मड़ाता रहेगा मौसम का सितम ऐसा कि ना तो मंदिर बच रहे हैं ना ही शवाला ये तस्वीरें आधे इंदुस्तान और दिल्ली इंसियार में सैलाब के आफ़तकाल की गवाही दे रही है मौसम विभागने चेतावनी जारी कर दी है मतलब यही है कि कुद्रत का कोहराम अभी शुरू हुआ है आज तक ग्रूँ